ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर्मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशीफल यह राशीफल है 15 अप्रेल 2024 सोम बार का दिन है चेत्रमहा के शुकलपक्ष की शप्तमी चिथी है इस दिन नवरात्री का सात्वा दिन रहेगा नवरात्री के सात्वे दिन की अधिश्ठात्री देवी का पूजन अर्चन किया जाएगा इसी दिन निशा पूजा का आयोजन किया जता है पुनर्वसु नक्षत्र दिन और रात में रहेगा तथा मिथुन राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में होंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुक्सान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारणवस पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत जड़ अवश्यक हो तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा का श क्षेत्र के पंचांग अठ्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरिदेव जो की मेस रासी में वहीं चंद्रमा मि इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिथुन सिंग तुला धनु एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागिशाली रहने वाली है कारिक्षित्र में इनको नत्य और प्रगति के उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांसाथ नया काम नई जुम्मिदारी न सबसाब पहला जो चोग रहता है वह सुबह छे बज़े से लेके साडह साथ बज़े तक अमरत का चोग्रय का रहेगा और 9 वज़े कें साडhetा दस बज़े तक शुब का चोग्रय रहेगा तथा दो पहर देड़ बजे से लेके तीन बजे तक चर का चोगडिया रहेगा दो पहर बाद तीन बजे से लेके साड़े चार बजे तक लाब का चोगडिया रहेगा सामको साड़े चार से छे बजे तक अमरत का चोगडिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे, मांगलिक कारी करेंगे, नया काम करेंगे, तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का सायूग निर्मित हो सकता है। अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फलबताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्थक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा। भावनाओं में आकर आप अपना नुकसान कर सकते हैं। किसी सेरवजनिक इस्थान पर कोई बहस होने जैसी इस्तिती बन रही है। बहतर होगा कि अपने काम से ही आपको काम रखना चाहिए। और उपाई के रूप में गरीब आदमी को मसूर की दाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक एक होगा। भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा। अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की। इस समय लाब दायक ग्रह सितियां आपके लिए बन रही है। कोई निवेश्यदी करने जा रहे हैं तो समय उत्तम है। भूमे भवन वाहन भी खरीटने का आप विचार बना सकते हैं। परन्तु इससे संबद्दित कोई भी कारी करन से पहले अनुभवी व्यक्ति की सला अवश्य ले। धार्मिक तथा सामाजिक गति विदियों में आपका विशेश योगदान रहेगा। महत्तुपून संपर्क स्थापित होने से आत्म विश्वास आपका बढ़ने वाला है। और उपाई के रूप में कच्चा दूर शंक सामना करने में समर्थ रहेंगे। आज किसी से भी उधार पेसा न ले। इससे आपके सम्मान में कमी आ सकती है और संबंद खराब हो सकते हैं। और उपाई के रूप में गाई को रोटी और गुड़ खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाल अंक छे होगा। भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की। अगर कोई शास्की कारी रुका हुआ है। तो किसी अनोगोई व्यक्ति के साथ मिलकर के विचार विमर्ष अवस्य करे। आपको सपलता मिलेगी। परिभार के साथ किसी ध प्रगती की सुचना भी आपको मिलने वाली है और आपको संतिपूर्ण तरीके से सभी काम करना चाहिए उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आएंगे कारियर संबंदी कोई नया आउसर मिलेगा किसी खास या बड़े व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी और उनसे आपको फाइदा भी होगा तथा मानसिक शान्ती भी आपको प्राप्त होगी कुछ नई जिम्मेदारियां आपको मिलने वाली है और सकारात्मक गतिव दियों के साथ आप आगे बढ़ेंगे धनलाब होगा चिंता न करे समय आपका साथ पूरा पूरा देगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाल को कैरियर से संबंदित सकारत्मक परिणाम प्राप्त होंगे उससे सुकुन भी मिलेगा व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार तथा अपने रिस्तेदारों के लिए उचित समय निकाल लेंगे कोई भी काम करने से पहले अच्छी प्रकार से सोच विचार करना बह अगिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की ग्रहों की स्थितियां आपके लिए भरपूर सहयोगात्मक बनी हुई है आप किसी भी कारिय में हाट डालेंगे उसमें सफल अवश्य ही होंगे प्रपन्तु प्रापर्टी की खरीद फरोक्त संबंदि अगर कोई कारिय आप करने जा रहे हैं तो उसमें लापरवा ही बिलकुल न करें कोई भी दस्तावेज बिना पड़े हस्ताक्षर न करें आलस्य और मोज मस्ती में समय व्यर्थ व्यतीत न करें इसकी वजह से आप अपनी कई महत्वपूर्ण उपलवधियों को ग लगित रखे क्योंकि इनमें समय व्यर्थ होने के अलाबा कुछ हासिल नहीं होगा नोकरी में अपने लक्ष को प्राप्त करने में आप सफल रहेंगे आपको प्रमूशन भी प्राप्त हो सकता है मैंसमान के सांसाथ आपको आर्थिक फाइडा होने का दिन भी है रुका हु रुप में यदि आप सफेद रंग की कोई भी वस्तू का दान जैसे चावल या शकर का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आपको पसंद करेंगे किसी भी नकारत्मक परिस्तिती में अपना आपा न खोए शांती पूर्ण तरीके से परिस्तितियों का सामना करें विध्यारती वर्ग भी अपनी पढ़ाई के प्रती लापरवाहा हो सकते हैं जिसका दुष्प्रभाव उनके परिनाम पर पढ़ सकत है व्यर्थ के बाहरी संपर्कों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भगवान विष्णुजी के मंदिर में हल्दी का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की अगर कुछ परिवर्तन या सुधार संबंदी योजना आप बना रहे हैं तो उसमें आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी नया काम नई जिम्बिदारी आपको मिलने वाली है धनलाब भी होगा इसके साथ साथ आप आपको संबान भी प्राप्त होगा यदि आप नया काम जैसे नया व्यापार शुरू करने जा रहे हैं या नई नोकरी की तलाश में हैं तो वो तलाश आपकी पूर्ण हो जाएगी लेकिन शत्रू आपको परिशान करने का प्रयास कर सकते हैं धनलाब होगा घर परिवार मे नई खुशियों का आगमन होगा कोई नजदी की मित्र या रिस्तिदार जलन की भावना से आपके खिलाप कोई ने कोई अफवा फैला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बचकर रहे व्यापार व कामकाच को लेकर आप बहुत गंभीर वो समारपित रहेंगे उपाय के रूप में मचलियों को आटे की गोलियां डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक नो होगा भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की समान विचारधारा वाले लोगों से संपर्क होगा आपके किसी खास उनर देखने को मिलेंगे उपाय के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आर्थिक पक्ष कुछ मजबूत बनेगा दोस्तों के साथ पारिवारिक मन और अंजन के कारिक्रम बन सकते हैं खुशनुमा माहोल में आप दिन व्यतित करेंगे किसी भी महत्तुपूर्ण कारिकों करते समय घर के सदस्यों का सहयोग और सलह आपके लिए महत्तुपूर्ण रहेगी पारिवारिक व आगिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की कुछ समय अपनी रूची पूर्ण कारियों में आपका व्यतित होगा इसे आपको आत्मिक शान्ती वा खुशियां प्राप्त होगी व्यासता भरी दिन चरिया आपकी रहेगी थकान भी आपकी दूर हो आपको लक्ष के प्रती गंभीर रहना चाहिए अन्य था भविश्य संबंदी परिशानिया उनको उत्पन हो सकती है मशीन दित था कार खाने से संबंदित व्यवसाय में कोई बड़ा आउडर मिल सकता है इसलिए पूरी महनत और एकागरता के सांथ में आपको काम करना चाह और उनको करने वाले उपाय तथा भाग गिशाली अंक और भाग गिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद